Hello everyone, welcome to Concept Library. मेरा नाम है Vishal Vijay Srivastava. Important mathematical concept के इस video series में आज हम सेकंड कॉन्सेप्ट को देखेंगे। uh, पिछले video में हम लोगों ने कॉन्सेप्ट नंबर वन देखा था, जिसमें कि एक ट्रायंगल, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो मीडियंस अगर परपेंडिकुलर होते हैं तो उनके बेस में, uh, मतलब उस ट्रायंगल का जो बेस होता है उस बेस में और इक्वल साइड्स में क्या रिलेशन होता है। तो आइए आज हम सेकंड कॉन्सेप्ट पे देखते हैं। तो देखिए, जो हमारा आज का कॉन्सेप्ट है उस कॉन्सेप्ट में क्या है कि if two chords intersecting at 90 degree inside a circle then, मतलब दो दो कॉर्ड्स हैं ये सर्कल के जो कि इंटरसेक्ट करते हैं 90 डिग्री पे, then the diameter of the circle is square root of the sum of squares of all the four segment of both the chords. देखिए इसको समझते हैं ना, इस क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, देखिए मान लीजिए यहाँ पे कोई सर्कल है, तो सॉरी ये तो एलिप्स बन गया। देखिए ये कोई सर्कल है, इस सर्कल का सेंटर मान लीजिए आर है। तो क्या कह रहा है ना कि इस सर्कल में दो कॉर्ड्स हैं, एक कॉर्ड हम ये ड्रॉ कर लेते हैं और दूसरा कॉर्ड हम ये ड्रॉ कर लेते हैं। इस सर्कल में जो दोनों कॉर्ड्स हैं, ये दोनों कॉर्ड अगर इंटरसेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को 90 डिग्री पे, मतलब इनके बीच का जो इंटरसेक्शन पॉइंट है, इस पॉइंट को आप कुछ भी मान लीजिए, सपोज करिए पी है और जो कॉर्ड है वो है ए बी सी डी, ये ए बी है और ये सी डी है। तो अगर इस सर्कल के दोनों कॉर्ड्स जो हैं ए बी और सी डी ये 90 डिग्री पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, इस सर्कल का सेंटर ओ है, तो क्या कह रहा है कि इस सर्कल का जो रेडियस होगा, रेडियस जो होता है वो डायमीटर का हाफ होता है। तो मान लीजिए कि इसका जो डायमीटर होगा डी मान लीजिए, तो क्या कह रहा है ना कि जो डायमीटर और इन सेगमेंट्स के बीच का रिलेशन होता है वो होता है डी इक्वल्स अंडर रूट में ये जो सेगमेंट्स कटे हुए हैं कॉर्ड्स के, मतलब ए पी ये वाला सेगमेंट जो है, कॉर्ड ए बी का सेगमेंट ए पी जो है और पी बी जो है, इनका स्क्वायर करके ऐड करेंगे और इस कॉर्ड सेगमेंट का जो डी पी है और सी पी है, इन सेगमेंट्स को जो आप ऐड करेंगे ना स्क्वायर करके, तो उसका रूट निकालने के बाद वो डायमीटर के इक्वल आएगा। मतलब इसको लिखेंगे कैसे, तो इसको लिखने के लिए ये हो जाएगा D equals under root A P का स्क्वायर प्लस पी बी का स्क्वायर प्लस सी पी का स्क्वायर प्लस पी डी का स्क्वायर। अब देखिए ये जो हमारा निकल कर के आया है, ये हमारा रिलेशन है between the diameter of the circle and the segments of chord if they are perpendicular. आ रही बात समझ में। अब देखिए जो ए पी है, इस ए पी को आप स्मॉल ए मान लीजिए, पी बी को आप स्मॉल बी मान लीजिए, सी पी को आप स्मॉल सी मान लीजिए और पी डी को आप स्मॉल डी मान लीजिए, तो जो रिलेशन है ना वो और छोटा हो जाएगा। अच्छा ये जो है ना, ये जो डी लिखा हुआ है ये असल में डायमीटर है, आपको पता होना चाहिए ये डायमीटर है। तो अभी जो डायमीटर का फॉर्मूला हो जाएगा डायमीटर बराबर हो जाएगा अंडर रूट में ए पी की वैल्यू, वही सब शॉर्ट में लिख देंगे, A square plus B square plus C square plus D square. तो आपका ये जो है ये फाइनल फार्मूला बन करके आता है। ये फार्मूला आपको याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन पे डायरेक्ट आता है। अब देखिए एक क्वेश्चन है, इस पर इस क्वेश्चन को देखते हैं और सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में लिखा हुआ है radius of the circle is five root two units, P Q and R are three points on circle such that जो पी क्यू है वो परपेंडिकुलर है आर एस पे, किस पॉइंट पे, पॉइंट एस पे। और ये चीज़ दे रखा है आपको, पी एस बराबर बारह यूनिट, आर एस बराबर चार यूनिट और क्यू एस की वैल्यू आपसे पूछ रहा है। तो देखिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले एक सर्कल ड्रॉ करेंगे, ठीक है। इस सर्कल पे आप पॉइंट्स कंसिडर करेंगे, कौन कौन से पॉइंट्स मानेंगे आप। पहले क्या दे रखा है, पी क्यू आर सर्कल के पॉइंट्स है, तो यहाँ पे आप इस पॉइंट को आप पी मान लीजिए। उसके बाद यहाँ से एक कॉर्ड ड्रॉ कर लीजिए आप, इस कॉर्ड के इस पॉइंट को आप क्यू मान लीजिए और यहाँ पे एक पॉइंट आर मान लीजिए कोई भी, ठीक है। अब देखिए आपसे दे रखा है कि जो पी क्यू है ना वो आर एस के परपेंडिकुलर है एस पॉइंट पे, तो इसका मतलब कि यहाँ से जब आप इस लाइन को ज्वाइन करेंगे, एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे ना, तो ये पॉइंट क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एस, और ये दोनों आपस में होंगे परपेंडिकुलर। आ रही बात समझ में? अब देखिए ये एंगल हो गया 90 डिग्री। आपको दिया हुआ है पी एस बारह यूनिट दिया हुआ है, तो पी एस की वैल्यू बारह यूनिट ये लिख लीजिए। देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक की लंबाई ये बारह यूनिट दे रखी है आपको, ये बारह यूनिट दे रखा है। और आर एस की वैल्यू दे रखा है, आर एस मतलब ये ये चार दे रखा है आपको, तो इसको आप चार ले लेंगे, ठीक है। आपसे पूछ क्या रहा है, आपसे क्यू एस पूछ रहा है, तो आप ना क्यू एस को कंसिडर कर लीजिए, इसको आप कुछ भी मान लीजिए, आप इसको के मान लीजिए, ठीक है। अच्छा, आर एस जो है उसको आप आगे एक्सटेंड करके एक कंप्लीट कॉर्ड बना दीजिए, ताकि हम जो अभी जस्ट कॉन्सेप्ट पढ़े उसको यूज़ कर पाए। यहाँ पे आर एस को जब आप यहाँ पे एक्सटेंड करेंगे तो ये सर्कल को इस पॉइंट पे कट किया, इस पॉइंट को आप जेड मान लीजिए, क्योंकि आप अपने से कंसिडर कर रहे हैं, इस पॉइंट को आप जेड मान लीजिए। अब देखिए एक यहाँ पे एक थ्योरम होता है जो आपको पता होना चाहिए कि जब दो कॉर्ड्स जो हैं वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं ना, तो कॉर्ड्स के पर्टिकुलर सेगमेंट्स सेम रेशियो में होते हैं। जैसे कि ये जो है ये वाला मतलब आर जेड कॉर्ड का जो चार है और पी क्यू वाले कॉर्ड का जो बारह यूनिट लेंथ है, जिस रेशियो में ये होगा उसी रेशियो में क्यू एस और एस जेड भी होगा। मतलब कि हम क्या कह रहे हैं, हम ये कह रहे हैं, हम यहाँ पे लिख देते हैं कि आर एस अपॉन में पी एस बराबर होगा क्यू एस अपॉन में एस जेड के। ये बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है।
तो अब देखिए इसको हम पहले अप्लाई करते हैं। इसको अप्लाई करने के बाद क्या होगा, आर एस की वैल्यू है चार, पी एस की वैल्यू है बारह, क्यू क्यू एस को जो है हम के मान के रखे हुए हैं, और एस जेड कितना हो जाएगा, आपको क्यू एस निकालना है इसलिए हम क्यू एस को के मान लिए हैं। तो एस जेड की जो वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी, एस जेड की वैल्यू आ जाएगी थ्री के, ठीक है। एस जेड की वैल्यू थ्री के आ गई तो हम इस लंबाई को थ्री के कंसिडर कर लेते हैं। आपको क्या करना है, आपको करना है फाइंड के, आपको के फाइंड करना है। क्यों? क्योंकि क्यू एस की वैल्यू फाइंड करनी है और क्यू एस को हम के मान लिए हैं, आपको के की वैल्यू निकालनी है। अब देखिए, अब आपको सारी चीज़ें पता है, बस आपको के की वैल्यू निकालनी है। अभी जो थ्योरम हम लोग पढ़े हैं उसको यूज़ करेंगे। तो थ्योरम क्या था? थ्योरम ये था कि किसी भी सर्कल में अगर दो कॉर्ड्स 90 डिग्री पे हैं, तो हाँ देखिए यहाँ पे 90 डिग्री पे कॉर्ड इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो जो उसका डायमीटर होता है, सर्कल का डायमीटर जो होता है वो हो जाएगा अंडर रूट में कॉर्ड के चारों सेगमेंट का स्क्वायर करके उसको ऐड कर देंगे ना। तो क्या होता है कि पी एस का स्क्वायर, पी एस का स्क्वायर प्लस क्यू एस का स्क्वायर प्लस आर एस का स्क्वायर प्लस जेड एस का स्क्वायर। ये आपको फॉर्मूला पता है क्या होता है? अच्छा ठीक है, डायमीटर आपको पता है क्या? हाँ डायमीटर पता है। कहाँ पता है? देखिए क्वेश्चन में लिखा हुआ है रेडियस ऑफ द सर्कल पाँच रूट टू यूनिट दिया हुआ है, तो यहाँ से डायमीटर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टेन रूट टू हो जाएगी, क्योंकि डायमीटर जो होता है वो रेडियस का डबल होता है, तो डायमीटर की वैल्यू टेन रूट टू हो जाएगी। तो आप यहाँ पे रखेंगे ना टेन रूट टू। अच्छा अंडर रूट जो इधर बना हुआ है ना, ये वाला रूट को इधर लेकर के आएंगे तो ये स्क्वायर बन जाएगा, है ना। इस रूट को आप इधर लेकर के आएंगे स्क्वायर बन जाएगा, तो यहाँ पे स्क्वायर बना दीजिए। यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे पी एस का स्क्वायर बराबर पी एस का स्क्वायर, पी एस कितना दिया हुआ है, पी एस की वैल्यू बारह दी हुई है, तो आप बारह का स्क्वायर करेंगे प्लस क्यू एस का स्क्वायर, क्यू एस कितना दिया हुआ है आपको, क्यू एस दिया हुआ है के, हम इस क्यू एस को माने हैं के, के एज्यूम किए हैं, के की वैल्यू निकालनी है। आर एस का स्क्वायर कितना दिया हुआ है, आर एस का स्क्वायर मतलब चार, आर एस चार दिया हुआ है, चार का स्क्वायर कर देंगे। और जेड एस की वैल्यू हम रेशियो वाले मेथड से निकाले हैं, कितना आया है, थ्री के आया है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको, तो थ्री के का स्क्वायर कर देंगे। और यहाँ पे ये के है, के का स्क्वायर और थ्री के का स्क्वायर। आगे इसको सॉल्व करेंगे, के की वैल्यू निकल जाएगी। टेन रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा कितना, टेन का स्क्वायर हंड्रेड हो गया और रूट टू का स्क्वायर टू हो गया, तो ये हो गया हंड्रेड इंटू रूट टू का स्क्वायर करेंगे टू हो गया। ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर फोर हो जाएगा, वन फोर्टी फोर। के का स्क्वायर एज इट इज़ रहने देंगे, चार का स्क्वायर करेंगे सोलह हो जाएगा, और थ्री के का स्क्वायर हो जाएगा नाइन इंटू के स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर नाइन और के का स्क्वायर के स्क्वायर, के स्क्वायर और के आपस में ऐड हो जाएगा। इस साइड में ये हो जाएगा टू हंड्रेड, वन फोर्टी फोर और सोलह आपस में जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा फोर्टी, वन फोर्टी सॉरी, आपस में ऐड करेंगे ये हो जाएगा वन, वन फोर्टी नहीं हो जाएगा, वन फोर्टी फोर प्लस सिक्सटी, ये वन सिक्सटी हो जाएगा। वन सिक्सटी राइट साइड में पॉजिटिव है, लेफ्ट में लेकर के आएंगे तो ये निगेटिव हो जाएगा, तो टू हंड्रेड में माइनस कर देंगे वन सिक्सटी। इधर कितना आ जाएगा, के स्क्वायर और के नाइन के स्क्वायर ऐड हो जाएगा, ये टेन के स्क्वायर हो जाएगा।
इसको आगे सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, देखिए टेन के स्क्वायर बराबर दो सौ में से एक सौ साठ घट जाएगा, चालीस बचेगा। तो के स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चालीस बटे दस हो जाएगी, ये चार हो जाएगा। अब देखिए के स्क्वायर बराबर चार आ गया है तो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, के की वैल्यू प्लस माइनस टू आ जाएगी। आ रही बात समझ में? अच्छा, कुछ लोगों को समझ में नहीं आता के की वैल्यू प्लस माइनस टू कैसे आएगी, तो इसको भी देख लीजिए। कुछ नहीं करना है, फोर को लेफ्ट साइड में लेकर के आएंगे तो ये हो जाएगा के स्क्वायर माइनस फोर बराबर ज़ीरो। के स्क्वायर माइनस फोर का फैक्टर कर देंगे तो ये हो जाएगा के प्लस टू और के माइनस टू बराबर ज़ीरो। अच्छा, के प्लस टू और के माइनस टू एक एक करके ज़ीरो करेंगे तो यहाँ से वैल्यू आ जाएगी के बराबर माइनस दो और यहाँ से वैल्यू आ जाएगी के बराबर प्लस दो। आ रही बात समझ में? ये के की दो वैल्यूज़ आ गई। के क्या था, के यहाँ पे देखिए डिस्टेंस है, के के एक मेजर है ना, मेजर किसका है, डिस्टेंस का मेजर है, है ना, किसका लेंथ मेजर किया, क्यू एस का, तो लेंथ निगेटिव नहीं होता है तो इसलिए ये वैल्यू हम नहीं लेंगे, के की पॉजिटिव वैल्यू ले लेंगे, तो के बराबर हो जाएगा प्लस टू। तो क्यू एस का यही आपसे पूछा था, क्यू एस कितना होगा, तो क्यू एस हो जाएगा टू यूनिट्स। आ गई बात समझ में? ठीक है, तो आ, ये हमारा थ्योरम था और इस थ्योरम पे हमारा ये क्वेश्चन था। आपको ध्यान सिर्फ इतना रखना है कि जब दो कॉर्ड्स होते हैं, कॉर्ड्स अगर टू कॉर्ड्स अगर परपेंडिकुलर है एक दूसरे पे, मतलब एंगल 90 डिग्री है, तो ही आप ये वाले फॉर्मूले को यूज़ करेंगे, सिर्फ तभी। कॉर्ड्स 90 डिग्री पे नहीं है तो आप ये फॉर्मूला यूज़ नहीं कर सकते। ठीक है, तो चलिए थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।